डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं antiferromagnetism. Antiferromagnetism जो है इसकी थ्योरी इस बात पे बेस्ड है कि एंटी पैरेलल स्पिन होंगे, ठीक है। तो तब वहाँ पे जो मैग्नेटिज्म होगा वो कहलाएगा antiferromagnetism. तो यहाँ पे जो डिस्टेंस होता है इंटरेक्टिंग एटम्स के बीच में वो काफ़ी कम होता है, और जो यहाँ पे एक्सचेंज फोर्सेस लगते हैं, एक्सचेंज फोर्सेस जिनकी बात हमने की थी फेरोमैग्नेटिज्म में, एक्सचेंज इंटीग्रल है ना, तो जो एक्सचेंज फोर्सेस लगते हैं वो एक ऐसी टेंडेंसी प्रोड्यूस करते हैं जिसकी वजह से जो स्पिन डाइपोल मोमेंट है उनका एंटी पैरेलल अलाइनमेंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा स्ट्राइकिंग फीचर है एंटीफेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस की वो ये है कि जो ससेप्टिबिलिटी यहाँ पे मिलता है वो शो करता है फंक्शन ऑफ टेम्परेचर में मैक्सिमम एक पीक शो करता है। जैसे यहाँ पे हम मैग्नी-, मैग्नीज फ्लोराइड MnF2 का देख सकते हैं, ये टेम्परेचर है एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में आपका ससेप्टिबिलिटी है। आप देख सकते हो कि ससेप्टिबिलिटी, अ, की जो वैल्यू है वो टेम्परेचर के साथ धीरे-धीरे बढ़ रही है और उसके बाद एक पीक के बाद ये कम होने लग जाती है। तो इसको, अ, बताया गया two lattice sub model, uh, two sub lattice model के आधार पे, जिसमें कि दो टाइप के एटम लिए गए ए और बी, और उनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया दो इंटरलॉकिंग लैटिस में। तो बी टाइप के एटम लिए गए जो कॉर्नर में है और ए टाइप के जो कि सेंटर में है। यहाँ पर ये डायग्राम इसके लिए है, ये ए सेंटर में है और जो बी वाले हैं ये कहाँ पे हैं, कॉर्नर में। बी का आप देख सकते हैं स्पिन डाउन है, सारे बी का स्पिन जो है वो डाउन है, ए का स्पिन अप है, ठीक। तो जो इंटरेक्शन है इस, इन एटम्स के बीच में वो कुछ इस तरीके से है कि ए स्पिन जो है वो पैरेलल, अ, होगा आपका, एंटी पैरेलल होगा बी स्पिन के साथ में। जब टेम्परेचर आपका बहुत कम होता है ना तो मैग्नेटाइजेशन की वैल्यू कम होगी। जैसे जैसे आप टेम्परेचर को बढ़ाते जाओगे, जैसा कि हमने ग्राफ में देखा, तो आप ये देखेंगे कि इंट्रैक्शन कम होने की वजह से ससेप्टिबिलिटी वहाँ पे बढ़ जाती है। और एक ऐसा टेम्परेचर आता है जिसको हम नील टेम्परेचर कहते हैं, जिसके अबव जाने से जो स्पिन है वो पूरी तरह से फ्री हो जाता है। और इस टेम्परेचर के अबव जब आप जाते हैं तो जो मटेरियल है वो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर शो करने लगता है, ठीक है। नील टेम्परेचर की बात हमने पहले ही करी थी जब न्यूट्रॉन डिफ्रैक्शन को स्टडी किया था कि ये वो टेम्परेचर है जहाँ पर हमको antiferromagnetism मिलता है, ठीक है। तो इसका एक्सपेरिमेंटल एविडेंस, इसी बात का एक्सपेरिमेंटल एविडेंस जो है वो हमको न्यूट्रॉन डिफ्रैक्शन से दिया जाता है। तो न्यूट्रॉन डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट में यही कंसिडर किया जाता है कि जो न्यूट्रॉन्स हैं वहाँ पर वो इंसिडेंट करवाए जाते हैं किसी क्रिस्टल पे। तो जब आप इंसिडेंट करवाओगे न्यूट्रॉन्स को तो फिर वो स्कैटर हो जाते हैं न्यूक्लियाई से, और वहाँ पे इंट्रैक्शन जो है न्यूट्रॉन स्पिन और पैरामैग्नेटिक आयंस के बीच में भी होता है, जिसकी वजह से जो एंटी फेरोमैग्नेटिक स्टेट है वो एक्स्ट्रा डिफ्रैक्शन लाइंस एग्जिबिट करने लग जाते हैं। और जैसे जैसे आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो आप ये देखोगे जो इंटेंसिटी एक्स्ट्रा लाइन की है वो डिक्रीज होने लगती है। ठीक है, तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि एंटी फेरोमैग्नेटिक ऑर्डर जो है वो गायब होने लग जाता है, कम होने लग जाता है। और नील टेम्परेचर के अबव जब आप जाते हो तो फिर एक्स्ट्रा लाइन जो है वो पूरी तरह से आपके डिसअपियर हो जाएँगे। आप इस चीज़ को यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे एक न्यूट्रॉन डिफ्रैक्शन पैटर्न बताया गया है। ये है आपका एमएनओ के लिए। ठीक है, हमने कहा कि टेम्परेचर जैसे आप बढ़ाते जाएँगे तो जो एक्स्ट्रा लाइन है, यहाँ पे टेम्परेचर 80 के लिया गया है, यहाँ पे 203 के लिया गया है, यहाँ पे ये एक्स्ट्रा लाइंस आपको नज़र आ रही होंगी और यहाँ पे ये लाइंस नहीं नज़र आ रही हैं क्योंकि हमने टेम्परेचर जो है उसको बढ़ा दिया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो कि कम टेम्परेचर में आपको एंटीफेरोमैग्नेटिज्म दिखेगा। जब 80 के है तब यहाँ पे ये वाली एक्स्ट्रा लाइंस दिख रही हैं जो न्यूट्रॉन डिफ्रैक्शन में जिसका जिक्र हमने किया था। यहाँ पे ये ग्राफ जो प्लॉट किया गया है इसमें स्कैटरिंग एंगल और आपका इंटेंसिटी दिखाया गया है। Below and above spin ordering, below and above Néel temperature की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे ये एक्स्ट्रा लाइंस हैं जिसकी वजह से ये प्रूफ होता है कि जो एंटी फेरोमैग्नेटिज्म है वो एग्जिस्ट करता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई डाउट होने से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.